हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं काजल शर्मा आप सबका Teaching Pariksha पे आज के इस वीडियो में स्वागत करती हूँ। तो ये आज की इस वीडियो में ये न्यूज़ है, ये है यूपी परीक्षा की न्यूज़ है, जो कि बहुत ही अब बढ़िया न्यूज़ है जो जिन बच्चों ने पहले का फॉर्म फिल किया हुआ है। अब देखने वाली बात ये है कि क्या अभी नया विज्ञापन जारी होगा, जा होगा नहीं होगा, क्या लाइक क्या है, क्या अपडेट है, देखते हैं। हम सब जानते हैं कि ऑलमोस्ट दो साल पहले आपकी यूवी परीक्षा की एक लाइक विज्ञापन जारी हुआ था, जिसमें असिस्टेंट प्रोफेसर और टीजीटी पीजीटी के पदों के लिए आवेदन हुआ था। मतलब ऑलमोस्ट इस विज्ञापन को जारी हुए पूरे दो साल हो चुके हैं और इस भर्ती के लिए अप्रोक्सीमेटली चौदह लाख बच्चों ने जो है आवेदन किया था। तो इस भर्ती जो है, ये भर्ती अभी कंप्लीट नहीं हुई हुई, ठीक है, ये फंसी हुई भर्ती है। अब क्यों फंसी हुई है, तो आज की इस न्यूज में क्या कहा गया है, देखिए आज की इस न्यूज में कहा गया है कि जो शिक्षक भर्ती जो है दो साल से फंसी हुई थी, एक हज़ार सत्रह पदों के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर की प्रक्रिया जो है अगस्त 2022 में और टीजीटी पीजीटी के लिए चार हजार एक सौ तिरसठ पदों के लिए जो आवेदन की प्रक्रिया है अगस्त 2022 में पूरी हो चुकी है। दोनों भर्तियों के विज्ञापन जारी हुए दो साल पूरे हो चुके हैं। बट क्या हुआ था कि अभी हमारा जो है, जो इस इस माह के अंत में जहाँ फरवरी के स्टार्टिंग में नया आयोग गठित हो जाएगा, नया आयोग बन जाएगा, जिससे क्या है, यहाँ पे देखिए आपको साफ-साफ लिखा हुआ है कि अभ्यर्थियों का ये इंतजार जो है जल्द ही खत्म होने जा रहा है। नए आयोग अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति के लिए आवेदनों की स्क्रीनिंग प्रक्रिया जो है इसी माह के अंत या फरवरी की शुरुआत में पूरी हो जाएगी। इसके बाद पैनल तैयार कर शासन को भेजाएगा। इसी पैनल के से आयोग के एक अध्यक्ष और बारह सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी। मतलब अभी ज्यादा हमें वेट नहीं करना, बहुत जल्द जो है जी आपकी जो शिक्षक भर्ती थी फंसी हुई थी ये कंप्लीट होने जा रही है। इसी के आगे ये भी कहा गया है कि उच्च शिक्षा निदेशालय के सूत्रों अनुसार फरवरी में आयोग के गठन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। मतलब फरवरी में जो है आयोग जो है बन जाएगा। अभी किस किसी नई भर्ती का अध्याचन तैयार नहीं है। मतलब जो बच्चे पांच साल से वेट कर रहे हैं कि नई शिक्षक भर्ती आएगी, हम लाइक आवेदन करेंगे, तो यहाँ पे साफ-साफ कह दिया है कि अभी जो है कोई भी नई भर्ती का अध्याचन तैयार नहीं किया गया। क्यों नहीं किया गया? क्योंकि पहले जो है पहले विज्ञापन के तहत भर्ती की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। मतलब जिनके जिन्होंने आवेदन अगस्त में किया है, जो भर्ती आपकी अगस्त में जिनके लिए आवेदन हो चुका है, उस भर्ती को कंप्लीट किया जाएगा। और जल्द ही जो क्या है कि शिक्षक भर्ती के लिए परीक्षा की तिथि जो है घोषित कर दी जाएगी। बहुत जल्द जो है आपको आपके एग्जाम की तिथि जो है पता चल जाएगी। तो जिन बच्चों ने अगस्त में असिस्टेंट प्रोफेसर, टीजीटी, पीजीटी के लिए आवेदन किया हुआ है, अब आराम से बैठने का टाइम नहीं है, अपनी तैयारी में लग जाइए, अपनी अच्छे से प्रेपरेशन करिए जिसका आप इतने लंबे समय से वेट कर रहे हैं। बस अब कुछ थोड़ा और टाइम है, ठीक है, और अपनी तैयारी के लिए जुड़ जाइए Teaching Pariksha के चैनल के ऊपर। चलिए मिलते हैं हम नई इन्फॉर्मेशन के साथ नई वीडियो में। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर सिर्फ अभी भी कोई क्वेश्चन है आपको तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन टाइप कर सकते हैं, मैं वहां पे आपको रिप्लाई कर दूंगी। चलिए गाइस, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you, bye bye and take care.